इस वीडियो में हम देखेंगे periodicalpublication and serialpublication AACR2 की। चलिए देखते हैं। सो, ये हमारा क्वेश्चन है जर्नल ऑफ एटॉमिक फिजिक्स, इसका सबटाइटल है an official organ of British Society of Nuclear Scientist, volume dot one comma number one, यानी ईयर है जुलाई कॉमा 1967। एडिटर का नेम गिवन है इसमें, place of publication and publication house का नेम, ईयर। यहाँ पर क्लास नंबर है, ओके, कॉल नंबर नहीं है, यहाँ पे क्लास नंबर है। आपको ये चीज़ नोटिस करनी है, ठीक है, कि कॉल नंबर गिवन है या क्लास नंबर गिवन है। मोस्टली ये जो serialpublications होती है या periodicalpublications होती है, इसमें क्लास नंबर गिवन होता है। ओके, साइज़ गिवन है, एक्सेशन नंबर गिवन नहीं है इसमें। ओके, अब नोट है, इस नोट को आप ठीक से देखिए। The quarterly journal was started in 1967। Okay, और यहाँ क्लास नंबर में भी लिख रखा है एन सिक्स सेवन, ठीक है, एन होता है नाइन्टीज़ में जो होता है, ठीक है ना, तो 1967। ओके, और यहाँ पे इसने गिवन भी है। अगर नहीं होगा ना यहाँ पे, जैसे यहाँ दिख इसमें है यहाँ पर मेंशन, अगर नहीं होगा मेंशन तो आपको क्लास नंबर में से लेना है ये। ओके, तो ये आपको पता ही होगा कॉलन में से हमें कैसे लेना है, ठीक है ना। कॉलन में गिवन है जो ईयर है, तो एन से जैसे 19 आता है, एम से एटीज़ का आता है, वैसे, ठीक है। ओके, सेकंड है one volume is complete in one non calendar year, ठीक है। थर्ड है library has a full set of journal except volume 3 and 5। And fourth point है A Fry Etzer has edited this journal from its inception. Okay, तो ये 4 हमको नोट में पॉइंट्स दे रखे हैं, इनको हमको ध्यान में रख के एंट्री बनानी है। चलिए देखते हैं एंट्री कैसे बनानी है। सो, इसकी मेन एंट्री है, यहाँ इसका क्लास नंबर आ गया, क्योंकि इसमें कॉल नंबर गिवन नहीं था, सिर्फ क्लास नंबर गिवन था, तो ये क्लास नंबर ऐसे कैसे आ जाएगा। कॉल नंबर को आपको पता है, आपको उनको कैसे लिखना होता है, class number then book number ऊपर नीचे आता है, बट यहाँ क्लास नंबर है तो ये यहाँ पर इस लाइन पर ही एज इट इज़ ऐसे क्लास नंबर आ जाएगा। देन जो इसका टाइटल था जर्नल ऑफ एटॉमिक फिजिक्स, ये आ जाएगा, स्लैश लगा के इसका स्पॉन्सर का जो नेम है an official organ of British Society of Nuclear Scientist, ठीक है, ये स्लैश लगा के ही आएगा यहाँ पर। देन डॉट डैश, Volume dot one comma number dot one, ठीक है, ये गिवन था उसमें, क्वेश्चन में गिवन था, आपने क्वेश्चन ध्यान से देखा होगा तो ये गिवन था। जब एन ऑफिशियल ऑर्गन था उसके नीचे ही ये गिवन था, इसका ईयर भी गिवन था, तो उसको एज इट इज़ ऐसे ही लिख देंगे जैसे गिवन था, volume dot one comma number dot one, और जो उसका ईयर था उसके साइड में था, राइट हैंड साइड में, इस ईयर को हमको ब्रैकेट में लिखना है, ओके, जुलाई 1967, ठीक है, ऐसे ब्रैकेट में आ जाएगा ये। उसके बाद ब्रैकेट क्लोज करके हमें डैश लगाना है, फिर उसके बाद dot dash place of publication, then colon लगा के पब्लिकेशन हाउस का name Cambridge University Press comma 1967 dash. यहाँ पे ईयर के बाद कभी भी डॉट नहीं आता, हमेशा यहाँ डैश ही आता है, ओके, ये हमको अच्छे से ध्यान में रखना है। एंड वन मोर थिंग कि अगर वॉल्यूम वहाँ पे ऊपर कभी भी क्वेश्चन में ऐसा हो कि वॉल्यूम 20 दे रखा हो या 11 या 12 दे रखा हो, तो भी हमें यहाँ पे तो volume dot one comma number dot one ही करना है, और ईयर जो गिवन होगा वो भी जो जिस वॉल्यूम का दे रखा होगा उसका ही होगा, तो वो नहीं लेना हमें। वॉल्यूम 1 का ईयर हम कहाँ से निकाल सकते हैं, हम यहाँ क्लास नंबर से निकाल सकते हैं, ओके। एन सिक्स सेवन है ना, तो एन डिनोट करता है नाइन्टीज़ को, तो 1967, तो ये यहाँ पर 1967 आ जाएगा। बट इस क्वेश्चन में तो गिवन था तो हमने एज इट इज़ लिख दिया, ठीक है, तो ब्रैकेट में हमने ऐसे लिख दिया, यहाँ पे कोई कॉमा वगैरह नहीं आएगा, डायरेक्ट आएगा मंथ का नेम एंड ईयर का नेम। और यहाँ पे हमें ये यहाँ से नहीं करना है कि फर्स्ट वर्टिकल से स्टार्ट कर दे, इसमें सब कुछ सेकंड वर्टिकल से ही कंटिन्यूएशन में आता है, ओके। तो ये डैश कर दिया क्योंकि और भी अभी तो सीरियल पब्लिकेशंस हैं ये, तो और भी पब्लिश होगी, इसलिए हम यहाँ डॉट नहीं लगाते ईयर के बाद, ये डैश ही लगता है यहाँ पे, है ना, ठीक है। और ये ध्यान रखना है इसमें कि यहाँ पे ये ब्रैकेट के बाद डैश लगाया, फिर एक स्पेस छोड़ेंगे यहाँ पे ना, लीव अ स्पेस, थोड़ा बहुत स्पेस यहाँ पे छोड़ के then dot dash and place का नेम, कॉलन करके पब्लिकेशन हाउस का नेम, कॉमा ईयर, ओके। फिर यहाँ पर three dot V dot semi colon twenty six centimetre dot, ठीक है, क्योंकि अब इसकी और वॉल्यूम्स आएंगी या हो है, तो इस वजह से यहाँ पे थ्री डॉट वी डॉट आएगा, ठीक है। ये आपको हमेशा साइज से पहले मेंशन करना ही है, थ्री डॉट लगा के वी, फिर डॉट लगा के, फिर सेमी कॉलन लगा के, फिर यहाँ पे साइज़ लिख देनी है। अब यहाँ नोट में हमने देखा था कि इट्स अ क्वार्टरली पब्लिकेशन, ठीक है, तो यहाँ पे क्वार्टरली आ जाएगा, अगर मंथली होता मंथली आ जाता, ईयरली होता ईयरली आ जाता, ठीक है ना।
तो एक क्वार्टरली है तो एक क्वार्टरली आ गया, उसके बाद डॉट लगा देंगे। इसमें एडिटर था तो एडिटर का नेम आ जाएगा as it is editor colon editor का नेम डॉट। फिर इसमें नीचे दे रखा था नोट सेक्शन में कि library Setlex V dot three and five, volume three and volume five available नहीं थी तो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे library Setlex V dot three and five, three and five available नहीं है। देन ट्रेसिंग सेक्शन में आने के बाद हमें इसका सब्जेक्ट लिख देना है वन डॉट न्यूक्लियर फिजिक्स, ठीक है। तो ये क्योंकि अटोमिक फिजिक्स की है, ठीक है, और न्यूक्लियर साइंटिस्ट जो ये सोसाइटी इसने करी है, तो यहाँ से हमें सब्जेक्ट यही समझ आ रहा है कि इसे न्यूक्लियर फिजिक्स बोलते हैं, ठीक है। तो जो भी सब्जेक्ट आपको समझ आएगा तो आप उसको सब्जेक्ट बना देंगे। तो यहाँ पे न्यूक्लियर फिजिक्स सब्जेक्ट है। डैश लगा के पीरियोडिकल्स, तो जो भी हमें सब्जेक्ट समझ आता है उस सब्जेक्ट का नेम लिखने के बाद डैश लगा के पीरियोडिकल्स लिखना ही लिखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये जितनी भी एंट्रीज बनेगी ना serialpublication periodicalpublication की, उसमें सब्जेक्ट के बाद डैश लगा के पीरियोडिकल्स मेंशन करना है। फिर वन लिख के British society of nuclear scientist, ये स्पॉन्सर बॉडी है, ठीक है ना। ये जो भी इसका होगा स्पॉन्सर, उसका यहाँ पे ट्रेसिंग में एंट्री बनेगी, तो उसकी एडेड एंट्री भी बनेगी। ट्रेसिंग में आ गया तो इसका मतलब एडेड एंट्री भी बनेगी। तो ये British society of nuclear scientist का था, ठीक है। फिर सेकंड है editor comma A dot Fry dot, तो ये हमारा एडिटर है, एडिटर की एंट्री बन गई, ठीक है। अब जल्दी से इसकी एडेड एंट्रीज देख लेते हैं। आप एक बार वापस से मेन एंट्री देख लीजिए ठीक से। चलिए अब इसकी एडेड एंट्रीज बना, इसकी सब्जेक्ट एंट्री हो गई। ट्रेसिंग में से हमने इसका सब्जेक्ट का नेम था nuclear physics dash periodicals dot, ये इसका टाइटल आ गया जर्नल ऑफ एटॉमिक फिजिक्स, क्योंकि ये टाइटल ही इसका ऑथर मान लेते हैं ना हम, ऊपर इसी को तो लिखते हैं लीडिंग लाइन पे, ठीक है ना, हेडिंग सेक्शन में, तो इसलिए इसको एज इट इज़ यहाँ लिख देंगे, rest is main entry. Same sponsor entry, sponsor थे इसके British society of nuclear scientist, वही आ जाएगा journal of atomic physics, rest is main entry. ये तो, ये तो हमें मेन एंट्री में से कॉपी करना है जो हमने उसकी लीडिंग लाइन में लिखा है, ठीक है ना, हेडिंग सेक्शन में। एडिटर एंट्री बन जाएगी, ऊपर एडिटर का नेम आ गया, फिर वही as it is journal of atomic physics, rest is main entry. तो ये आपका serialpublication की एंट्री कंप्लीट हुई। मैं और एंट्रीज आपको बता देती हूँ कैसे बनानी है, थोड़ा डिफरेंट है वो। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है journal of cataloguing and classification, ये इसमें भी वॉल्यूम एंड नंबर दे रखा है, ये इसका ईयर और मंथ, Quarterly organ of the division of cataloguing and classification, American Library Association, ये इसका स्पॉन्सर हो गया। एडिटर आ जाएगा, place of publication, publication house, 1945 year आ गया। कॉल नंबर इसमें दिया है, ठीक है, इसमें क्लास नंबर नहीं है, इसमें कॉल नंबर है। ध्यान रखना है ना, मैंने आपको कहा था कि क्लास नंबर गिवन होगा तो वो एज इट इज़ एक साथ आ जाएगा, कॉल नंबर होगा तो आपको पता ही है क्या करना है। साइज़ आ गई। नोट सेक्शन में library has the full set of this periodical except volume number ten to fifteen. तो इनके पास फुल सेट है बट टेन टू फिफ्टीन वॉल्यूम्स नहीं है। और ये एस्थर जे प्योसी है जो इसकी एडिटर है, इसका मेंशन कर रखा है, ठीक है। वो हमें ऊपर भी गिवन है तो हम ऊपर से भी देख सकते हैं, ओके। तो आप ये क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए एक बार। चलिए देखते हैं इसकी एंट्री कैसे बन, इसकी मेन एंट्री है, ऊपर नेम आ गया journal of cataloguing and classification slash करके quarterly organ of the division of cataloguing and classification comma American Library Association. अब ये अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन ब्रैकेट में था, पर हमें यहाँ मेन एंट्री में इसको ब्रैकेट में नहीं रखना है, ठीक है। इसके बाद ही कॉमा लगा के इसको लिख देना है, ब्रैकेट हट गया है यहाँ पे, ठीक है ना, मेन एंट्री में हट जाएगा ब्रैकेट। फिर डॉट डैश लगा के वॉल्यूम के नेम आ गए, volume dot one comma number dot one, फिर ये तो मेंशन ही था उसमें, वैसे एज इट इज़ आ जाएगा। ये यहाँ पे ब्रैकेट जो इसने लगा रखा है ये रॉन्ग है, ठीक है, ये इसी ब्रैकेट में आएगा, जनवरी डैश मार्च, ठीक है। फिर आप कॉमा लगा के 1945 करके ब्रैकेट क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। फिर ब्रैकेट क्लोज करके डैश आ जाएगा, फिर स्पेस छोड़ के डैश शिकागो उसकी प्लेस आ गई, कॉलन लगा के ए एल ए, ठीक है, डॉट कॉमा 1945 डैश, ठीक है ना, ईयर के बाद ये डैश ही आएगा। उसके बाद में अब देखिए इसमें एक्सेशन नंबर गिवन था तो हमने यहाँ पर लिख दिया। कभी-कभी एक्सेशन नंबर नहीं आता, ऐसा लिखता है use notation as accession number, तो आप कोई भी 5 डिजिट का एक्सेशन नंबर बना भी सकते हैं। ओके, फिर ये 3 डॉट आएगा, 3 डॉट वी डॉट ये सेमी कॉलन 27 सेंटीमीटर, ठीक है ना। आफ्टर दैट एडिटर, कॉलन एडिटर का नेम, लाइब्रेरी सेटलैक्स वी डॉट टेन टू फिफ्टीन, ये अवेलेबल नहीं थी। सब्जेक्ट आ जाएगा लाइब्रेरी टेक्निकल सर्विसेज, जो cataloguing एंड क्लासिफिकेशन होता है ना, इनको लाइब्रेरी टेक्निकल सर्विसेज बोलते हैं। डैश पीरियोडिकल्स, फिर वन करके अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन, ये जो है ना ये स्पॉन्सर बॉडी है इसकी, American library association dot division of cataloguing and classification, और इसको अंडरलाइन कर देंगे यहाँ पे, ठीक है ना, क्योंकि इसका डिवीजन है अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन का। सेकंड आ जाएगा इसका एडिटर का नेम, सरनेम फोर नेम में, ठीक है। ये इसकी मेन एंट्री हो गई, ध्यान से देख लीजिए इसकी मेन एंट्री। इसमें कुछ मिस्टेक है जो मैंने मेंशन आपको कर दी है कि यहाँ जो थ्री डॉट आएगा और ये जो ब्रैकेट का है ये ध्यान में रखना है। ओके, नेक्स्ट इसकी सब्जेक्ट एंट्री बनाएंगे। ये इसकी सब्जेक्ट एंट्री हो गई, ठीक है। ये वही है सब्जेक्ट इसमें दे रखा है लाइब्रेरी टेक्निकल, वो बस ये ऊपर आ जाएगा। ये मेन एंट्री में से आपको लिखना ही है इसका। Just just main entry. Sponsor entry आ गई, स्पॉन्सर थे American library association dot division of, ये ट्रेसिंग में किया था वो एज इट इज़ आ जाएगा, और ये general of cataloguing and classification आ गया, रेस्ट इज मेन एंट्री। एक लास्ट इसकी बनेगी एडिटर एंट्री। ओके, ये एडिटर एंट्री हो गई, एडिटर का नेम आ गया, सरनेम फोर नेम में journal of cataloguing and classification आ गया, रेस्ट इज मेन एंट्री। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, journal of institution of electronics and telecommunication engineers. अब देखिए इसमें volume dot one comma number dot one नहीं है, इसमें वॉल्यूम डॉट ट्वेंटी नंबर थ्री दे रखा है, ठीक है। और ये जो इसका ईयर है ये इसी का ईयर है ना, इसी वॉल्यूम का ईयर है, तो ये तो हमें लिखना ही नहीं है उसमें। ये पब्लिकेशन हाउस आ गया, इसकी फ्रिक्वेंसी दे रखी है कि ये मंथली पब्लिकेशन है, साइज़ दे रखी है। अब यहाँ पे क्लास नंबर है, प्रीवियस क्वेश्चन में क्या था, कॉल नंबर था, तो कॉल नंबर में से हमने उसमें क्या लिखा था, क्लास नंबर निकाल लिया था, बुक नंबर रहने दिया था। अब इसमें तो क्लास नंबर ही गिवन है, तो ऐसे कैसे क्लास नंबर पूरा आ जाएगा। अब नोट है लाइब, क्योंकि जो भी हमारा ये सीरियल पब्लिकेशंस होता है इसमें सिर्फ हमारा क्लास नंबर आता है, ओके, पूरा कॉल नंबर नहीं आता है। नोट आ गया, library has a complete set of the general, complete set है यहाँ पे, ठीक है। और ये इसका नंबर दे रखा है आई आई एस एन। ओके, चलिए देखते हैं इसके एंट्रीज जल्दी से।
इसकी मेन entry है, यहाँ पे ये क्लास नंबर आ गया हमारा, ये आ गया journal of institution of electronics and telecommunication engineers, पूरा का पूरा आ गया। डॉट डैश, ये मैंने कहा था ना वॉल्यूम ट्वेंटी था तो हमें तो नहीं लेना, volume dot one comma number dot one nineteen seventy four. अब ये नाइनटीन सेवेंटी फोर कहाँ से लिया हमने, एन सेवेंटी फोर है ना यहाँ से, क्योंकि इसमें तो गिवन नहीं था, इसमें तो वॉल्यूम ट्वेंटी का ही ईयर थे रखा था, तो हम वॉल्यूम वन का ईयर कहाँ से निकाल लेंगे, क्लास नंबर से, और क्लास नंबर ही आता है ओनली, है ना। कॉल नंबर भी गिवन होगा तो भी हमें यहाँ पे क्लास नंबर ही लिखना है, खैर यहाँ तो क्लास नंबर ही गिवन था। फिर dot dash New Delhi colon the institution, ठीक है। अब दी इंस्टीट्यूशन हमने इसलिए लिखा क्योंकि पूरा मेंशन करने की अब ज़रूरत नहीं है कि इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स ये ये है ना, क्योंकि वो सेम ही है। यहाँ पे जो दे रखा है और जो उसमें दे रखा था वो सेम ही है, तो सिर्फ the institution लिख देंगे। अगर यहाँ पे जो सोसाइटी दे रखी है और वो मैच कर रही है पब्लिकेशन से भी, तो हम सिर्फ दी सोसाइटी लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ आ गया नाइनटीन सेवेंटी फोर डैश, इसका ईयर आ गया। ये ईयर भी कहाँ से लिया हमने, ये भी क्लास नंबर से लिया, क्योंकि नीचे इसका भी नहीं दे रखा था क्वेश्चन में, ठीक है। फिर यहाँ तीन dot V dot semi colon twenty eight centimetre dot, okay. इसके बाद monthly dot I I I S S N number आ गया, इसका सब्जेक्ट आ गया इलेक्ट्रॉनिक्स डैश पीरियोडिकल्स, सेकंड में टेलीकम्युनिकेशन डैश पीरियोडिकल्स, दो सब्जेक्ट इसके समझ आ रहे हैं तो इसने दो सब्जेक्ट के entries बना दी इसमें, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉनिक्स भी दिख रहा है, टेलीकम्युनिकेशन भी दिख रहा है, तो इसने टू सब्जेक्ट entries बना दी इसमें। फिर institution of electronics and telecommunication engineers, ये जो है इसकी सोसाइटी मान ली इसकी, ठीक है ना, सॉरी स्पॉन्सर बॉडी मान ली इसकी। फिर ब्रैकेट में न्यू दिल्ली इसकी प्लेस, then subject entry बनेगी इसकी, कॉल नंबर आ गया, सब्जेक्ट आ गया इलेक्ट्रॉनिक्स डैश पीरियोडिकल्स, ये पूरा एज इट इज़ आ ही जाएगा, rest is main entry. Subject to भी एज इट इज़ बन जाएगी जो ट्रेसिंग में थी, ओके। उसके बाद ही हमारा स्पॉन्सर बॉडी जो था institution of electronics and telecommunication engineers, bracket में New Delhi dot journal of institution of electronics and telecommunication engineers, rest is main entry. तो यहाँ पर हमारा serialpublication and periodicalpublication topic finish हुआ। कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, and please like and subscribe Libraria Study. Thank you.